मैं मीडिया के साथियों से भी विनम्रा आग्र करूँगा कि बे अब हमें समय दें और इस सभाग्रू से बाहर जाने का कश्च करें आज G20 के प्रसिडेंट के तोर पर भारत पूरी दुनिया का आवान करता है कि हम मिलकर सबसे पहले इस Global Trust Devisit को एक विश्वास एक भरोसे में बदले मौरोको में आये भूकम से प्रभावित लोगों के प्रती मैं अपने हार्दिक समवेदना प्रगट करना चाहता हूँ हम प्रार्थना करते हैं कि सभी इंज़र्ड लोग श्रीग्र स्वस्त हो इस कठीन समय में पूरा विश्व समुदाय मौरोको के साथ है और हम उन्हें हर संभव सहायता पहुँचाने के लिए तयार हैं यॉर हाइनेसेज एक्सलेंसीज जी ट्विंटी के प्रसेडेंट के तौर पर भारत आप सभी का हार्दिक स्वागत करता है इस समय जिस स्थान पर हम एकत्रित है यहां से कुछी किलोमेटर के फासले पर लगभग धाई हजार साल पुराना एक स्तंब लगा हुआ है इस तंब पर प्राक्रित भाशा में लिखा है हेवं लोकसा हित मुखेती अथ यम नातीसु हेवं अर्थात मानव ताका कल्यान और सुख सदेव सुनिस्चित किया जाए जाए हजार साल पहले भारत की भूमी ने यह संदेश पूरे विश्व को दिया था आए इस संदेश को याद कर इस G20 समीट का हम आरंब करें 21 सदी का यह समय पूरी दुनिया को नई दिशा दिखाने वाला और नई दिशा देने वाला एक महत्वपुन समय है यह वो समय है जब बर्सों पुरानी चुनोतियां हमसे नए समाधान मांग रही है और इसलिए हमें यूमन सेट्रिक एप्रोच के साथ अपने हर दाईत्व को निभाते हुए ही आगे बढ़ना है फ्रेंक्स कोविड-19 के बाद विश्व में एक बहुत बड़ा संकट विश्वास के अभाव का आया है युद्धने इस ट्रस्ट डेफिसिट को और ग्यहरा करते हैं जब हम कोविड को हरा सकते हैं तो हम आपसी विश्वास पर आये इस संकट पर भी विजय प्राप्त कर सकते हैं आज G20 के प्रसिडेंट के तौर पर भारत पूरी दुनिया का आवान करता है कि हम मिलकर सबसे पहले इस लोपल ट्रस्ट डेफिसिट को एक विश्वास एक भरोसे में बदले यह हम सभी के साथ मिलकर चलने का समय है और इसलिए सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास, सबका प्रयास का मंत्रा हम सभी के लिए एक पत्ध प्रदर्शक बन सकता प्रश्विक अर्थिववस्ता में उठल पुथल हो, नॉर्थ और साउथ का डिवाइल हो, इस्ट और वेश्ट की धुरी हो, फूर्ट, फ्यूल और फर्टिलाइजर का मेनेजमेंट हो टेर्रिजम और साइबर सिकुरिटी हो हेल्थ, एनरजी और बोर्टर सिकुरिटी हो वरतमान के साथ ही आने वाली पीजियों के लिए हमें इन चुनोतियों के ठोस समाधान के तरफ बढ़ना ही होगा फ्रेंक्स, भारत की जी ट्वेंटी प्रसिडेंसी देश के भीतर और देश के बाहर इंक्लूजन का सबका साथ का प्रतिक बन गई है भारत में ये पीपल्स जी ट्वेंटी बन गया करणों भारतिये इस से जुड़े देश के साथ से ज़्यादा शहरों में दोसों से ज़्यादा अधिक बैठके हुई सबका साथ की भावना से ही भारत ने प्रस्ताव रखा था कि अफ्रिकन यूनियन को जी ट्वेंटी की स्थाई सजस्यता दी जाए मेरा विश्वाद है कि इस प्रस्ताव पर हम सब की सहमती है आप सब की सहमती से आगे की कारवाई सुरू करने से पहले मैं अफ्रिकन यूनियन के अध्यक्ष को जी ट्वेंटी के स्थाई सदस्य के रूप में अपना स्थान ग्रहन करने के लिए आमंत्रिक करता हूँ आप सब की सहमती से आगे की कारवाई सुरू करने से पहले मैं अफ्रिकन यूनियन के अध्यक्ष को जी ट्वेंटी के स्थाई सदस्य के रूप में अपना स्थान ग्रहन करने के लिए आमंत्रिक करता हूँ करता हूँ आप हूँ एक्सेलिसी